हेलो दोस्तों स्वागत है आप सबका माई फोटोग्राफी चानल में दोस्तों कल के एपिसोड में हमने देखा था कि फिल्म और डाउनलोड और इस्टल कैसे करें यहापे हमने फिल्म और और को डाउनलोड कर लिया है यहाँ पे हमने डबल क्लिक करके फिल्मरा को ओपन कर लिया है यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक प्रोजेक्ट लाइबरेरी है अगर आपने बहुत जादा प्रोजेक्ट बनाए है तो यहाँ पे आपको लिस्ट दिखेगी अगर उस लिस्ट में से कोई एक प्रोजेक्ट आपको सर्च करना है तो यहाँ पे आप उसका नाम देखे यहाँ पे सर्च कर सकते है यहाँ पे ओपन प्रोजेक्ट अगर आपने प्रोजेक्ट बना के कही रखा है तो यहाँ से आप उसे लाके ओपन कर सकते हैं यहां पर कुछ एस्पेक्ट रेशो दिये है वाइड स्क्रीन, इंस्टाग्राम, पोट्रेट तो यह अलग अलग वीडियो एडिटिंग के लिए इंपोर्टन्ट है तो सबसे पहले हम 16x9 का लेंगे जो बहुत ही फेमस हैं वाइड स्क्रीन और हमेशे इसे ही हमेशे यही हम यहां ओपन नहीं कर सकते तो यहां से हम नाया प्रोजेक्ट लेंगे तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं फिल्मोरा का इंटरफेस यहां पर ओपन हो गया है फिल्मोरा यहां पर अभी तीन हिस्व में डिवाइड है जो पहला हिस्सा है उसमें है मेडिया, आडिय टाइटल्स, ट्रांजिशन, इफेक्स, एलिमेंट्स और एक्सपोट इसके बारे में हम एक-एक करके बात करेंगे यहाँ पर दूसरा हिस्सा है यहाँ से यहाँ तर यहें प्रिव्यू विंडो और सबसे important यह है timeline जो हमारा सबसे महतोपूर्ण हिस्सा है अगर आपने फिल्मोरों को purchase कर लिया है और उसे activate करना है तो आप यहाँ पे सिधा click करो account पे तो आपके सामने इस तरह का login का एक page open हो जाएगा यहाँ पे आपना जिस नाम से आपने purchase किया है जिस email से जिस password से तो यहाँ पे login करके आप उसे activate कर सकते है कभी कभी क्या होता है कि हमने जो सबसे पहले जो aspect ratio हमने लिया था 16x9 का अगर हमें उसे change करना है तो आप उसे इस icon पे click करके यहाँ पे आपको change aspect ratio का एक option मिलेगा यहाँ पे आप click करते ही आपको 16x9 Instagram portrait standard जिस तरह का आपको aspect ratio लेना है उस तरह से ले सकते हैं और कौन सा frame rate आपको रखना है तो यहाँ से आप set कर सकते हैं कि अभी हम देखते हैं कि media import कैसे करते हैं media में audio आता है images आते हैं और videos आते हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पे click करके हमारी media को import करेंगे यहाँ से हम media import करेंगे अगर आपको सभी जितने भी यहाँ पे जो files है अगर आप सबको select करना है तो keyboard shortcuts control A और यहाँ से आप open कर सकते हैं या फिर उस में से इस media में से कुछ files आपको लेनी है तो control दबा के mouse का खाली button आपको click करना है तो आपकी media files import हो जाएंगे या फिर कभी कभी क्या होता है कि एक serial wise हमें media select करने पड़ती है तो जो भी पहली click रहेगी उसे click करके shift दबा के हम last वाली जो भी हमारी media है उसे click करके हमारी जो भी media है वो एक ही serial में select हो जाएगी और आप यहाँ से open कर सकते हैं मेडिया उपन करने के लिए और एक option है मेडिया इंपोर्ट करने के लिए और एक option है आप सीधा यहाँ से जितने भी आपको मेडिया चाहिए उसे select करके आप सीधा यहाँ पे ड्राग और ड्रॉप कर सकते हैं तो फिलाल हम इसे अभी डिलिट करेंगे अब हम दूसरी मेतल के तरफ जाएंगे यहाँ पर आपको इंपोर्ट का एक टैब दिखाए देगा आपको यहाँ पर क्लिट करना है और आप यहाँ से मेडिया इंपोर्ट कर सकते हैं सेम प्रोसेस अगर आप फाइल इंपोर्ट करने के लिए शौट कट भूल गये है तो यहाँ पर इंपोर्ट के सामने इंपोर्ट मेडिया फाइल के सामने इसका पटकेट दिया है तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं यहां पे में कंट्रोल आए करूँ गा और जितने भी हमारे मेडिया है इसे हम ओपन करेंगे तो यहां पे हमारी मेडिया ओपन हो गई है यहां पे हमने सिर्फ खाली इमेज़े से लिये यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप कुछ फोल्डर से बने बनाएं यहाँ पर हम अपने खुद का फोल्डर भी बना सकते हैं यहाँ पे हम बनाएंगे अनिमल नाम का फोल्डर अनिमल अगर आपको इस मेडिया में से कुछ इमेजेस आपको इसमें एड़ करने हैं तो आप सीधा इसे सेलेट करो और यहाँ से ड्रैग और ड्रॉप करो आपकी फाइल इस नए फोल्डर में चली जाएंगे अगर आपको इस फोल्डर को डिलिट करना है तो आप सीधा यहाँ से डिलिट फोल्डर है यहाँ फिर आप इस फोल्डर को राइट क्लिक करके डिलिट कर सकते हैं यहाँ पे रिनेम भी कर सकते हैं तो फिलाल हमें इसकी को वीडियो यहां पर हमने इमेजस और वीडियो भी लेके आए है लेकिन हम इसे पहिचानेंगे कैसे क्योंकि यह दोनों मिक्स हो गए है तो एक सिंपल सी में तड़े यहां पर इस इमेज के उपर आपको एक सिंबोल दिखाई देगा इसका अर्थ है इसका मतलब यह जेपीजी इमेजे और अगर आप थोड़ा सा नीचे जाएंगे वीडियो फाइल में आपको एक अलग सा सिंबोल दिखाई देगा इसका मतलब यह वीडियो है यहापे कुछ ऑप्शन है अगर किसी मेडिया को आपको यहापे सर्च करना है उसके नाम से तो यहापे आप खाली नाम लिखेंगे तो उस नाम की फाइल आपके सामने ओपन हो जाएंगे यहापे मैंने cat लिख दिया तो जितने भी cat के image थे यहापे open हो गई है तो इस तरह से आप images या फिर videos उसके नाम से सर्च कर सकते हैं यहापे एक दूसरा option है view का यहापे आप thumbnail view देख सकते हैं यहापे list view list view के ही सब से यहापे उसका type यहाप आपको दिखेगा उसका frame rate यहापे दिखेगा यहापे दूसरा option है large thumbnail view यहापे और एक option है middle thumbnail view small thumbnail view यहाप एक दूसरा फिल्टर का option है अगर आपको खाली वीडियो पे ही काम करना है और आपको खाली वीडियो पे क्लिक करेंगे तो आपको उस मेडिया फाइल में से सिर्फ वीडियो जी आपको दिखाई देंगे अगर आपको कुछ images पे काम करना है slideshow जैसे तो आपको image पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने सिर्फ images ही open हो जाएंगे तो यहापे हम all करते है इन मेडिया फाइल को timeline में लाने के लिए दो option है यहापे आपको एक plus का symbol दिखाई देगा जैसे आप इसको plus पे symbol पे click करेंगे तो यह फाइल यहापे timeline में add हो जाएंगी यहाप फिर आप drag and drop करके भी यहाँ से आप मेडिया को ला सकते है यहापे आप देख सकते है यह play head है यह play head जिस भी जगा पे रहेगा उसी जगा का frame आपको इस preview window में दिखाई देगा तो यहापे हम फिलाल इसे starting point पे रखते है और यहापे हम इससे play करते है प्ले करते ही हमारा play head यहापे आगे की तरफ चलने लगा है और यहापे भी आप देख सकते हैं यहापे भी pointer प्ले हो रहा है अगर आपको इसको pause करना है तो आप यहाँ से pause कर सकते हैं यहाँ फिर आप इसका shortcut space यहाँ पे space का एक keyboard पे अगर space दबाएंगे तो आपका वीडियो प्ले होने लगेगा और जैसे आप space दबाएंगे तो आपका वीडियो pause होने लगेगा यहां पे stop का बटन है stop कर सकते है पॉस यहां पे हम वापिस से प्ले करेंगे यहां पे हमने space दबा के इसे पॉस कर गया पॉस का मतलब यहां पे जो हमारा play head है जहां पे अभी चल रहा था तो जैसे हमने पॉस के हमारा play head वही पे रूप गया अगर हम इसे stop करेंगे तो हमारा play head सबसे starting point में चल जाएगा और हमारी वीडियो या फिर images स्टार्टिंग से play होने चलो हो जाएगी तो यही फरक है पॉस और stop में आप इसे माउस के cursor से आगे पीछे भी ले सकते है इस play head को तो आपको प्लस का शिमबॉल दिया है आप यहां से प्लस करके timeline को जूम कर सकते है अगर माइनस करना है तो आप यहां से कम कर सकते है timeline को जूम करने के लिए यहां परे आपको एक shortcut मिलेगा Ctrl, ₲ प्लस, उक्वल का जो sign है अगर उसको आप प्लिक करेंगे तो आपका timeline जूम होने लगएगा और इसको जूम आउट करने के लिए Ctrl-Minus का एक बटन है अगर वो दबाएंगे तो आप आपकी timeline जूम आउट हो जाएगे यहापे अगर आपको आपके timeline में जितने भी वीडियो जे और या फिर images से वो आपको फिट करनी है इस timeline में तो यहापे shortcut दिया है यहापे इसका shortcut है shift-z या फिर आप यहापे click करेंगे तो जितने भी media है या फिर timeline में आपने जो add की है तो उसी सबसे यह fit हो जाएगे यहापे इस playhead को आप यहाँ से आगे पिछे कर सकते है house का जो cursor इस timeline पर लेके आएंगे तो आप इसको simple click करके बिना छोड़े अगर इसको आप left की तरफ लेके जाएंगे तो आपकी timeline zoom out होगी और अगर अगर आप इसको right की तरफ लेके जाएंगे तो आपकी timeline जूम इन होती रहेगी यहापे आपको timeline दिख रही है आप सीधा किसी भी timeline पर यहाँ पर अगर आप यहाँ पर मुझे 10 second पर यहाँ जाना है तो यहाँ से मैं सीधा 10 type करूँगा और enter करूँगा तो मैं सीधा उसी time पर मेरा cursor चला जाएगा यहाँ पर हम दिखेंगे कि frame by frame कैसे आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर मैंने simple click किया starting point को अगर हम left का arrow की दबाएंगे तो हम पिछले वाली frame पर चले जाएंगे अगर हम right वाला arrow की दबाएंगे तो हम आगे वाली frame पर चले जाएंगे तो आप यहाँ पर देखो यहाँ जो timeline है हमारा उस timeline में यहाँ पर frame और यहाँ पर second है तो जैसे हम right का arrow की दबाएंगे तो हमारी यहाँ पर एक frame हम आगे चले गए यहाँ पर हम दो बार दबाएंगे एक दो तो हम यहाँ पर तीसरे frame rate पर आगे जैसे जैसे हम arrow की राइट की तरफ लेके जाएंगे तो हम एक एक फ्रेम हम यहां से ले सकते हैं यहां पर टाइम लाइन में आपको आपका प्ले हेड भी यहां पर एक एक फ्रेम आगे बढ़ रहा है कभी कभी वीडियो का काम करते वक हमें प्रिवीव विंडो का लार्ज करना पड़ता है तो यहाँ पर हम लाच करने के लिए यहाँ पर आपको दो सेक्शन है यहाँ पर जो मीडे का सेक्शन है और प्रिवू का तो इसके बीच में हम अगर करसर लेके जाएंगे तो हम यहाँ पर हमारा प्रिवू सेक्शन बढ़ा सकते हैं यहाँ पर हम टाइम लाइन के बीच में थोड़ा नीचे जायेंगे तो भी हमारा इनरोम बड़ा दिखने लेगा या propre अगर विद्धार में देखने चाहते तो यहाँ पर यहाँ पर अल्ट सब्सक्रीन में सि अफिर इहाँ पर ग्लिक करितेंगे तो आपका को यह mister अब बटन दबव कीवोर्ट से आप बाहर आ जाओंगे तो फिलाल हम इसे ही पहले जैसे रखते हैं अभी हम आते हैं आट्यो और वीडियो ट्रैक के तरफ यहाँ पे आपको सबसे पहले एक वीडियो ट्रैक दिखेगा और उसके नीचे आट्यो ट्रैक दिखेगा अगर आपको कुछ ट्रैक इसमें एड़ करने है तो आपको सिंपल यहां इस जगा पे राइट क्लिक करना है और यहां से आप वीडियो ट्रैक एड़ कर सकते लिए या फिर वीडियो ट्रैक एड़ करने के लिए और एक तरीका है आप सीधा यहां पे आपका मेडिया यहां पे लेक्या हो अटोमेटिक आपका और एक वीडियो ट्रैक एड़ हो जाएगा अगर आपको audio और video track में कुछ customize changes करने हैं तो आप सीधा यहाँ पे right click करो और यहाँ पे open a track manager है इसे open करने के बाद आपको जितने चाहिए video track आप यहाँ पे add कर सकते हैं आपके ही सबसे यहाँ पे वो जो track है वहाँ आपको कौन से track के ऊपर चाहिए या फिर किस track के नीचे चाहिए यहाँ अपे select कर सकते हैं यहाँ पे audio track आपको कितनी चाहिए यह select कर सकते हैं same way से ही यहाँ पे हम okay करेंगे कभी कभी क्या होता है कि कुछ track हमें delete करने पड़ते हैं तो यहाँ पर हम simple इस track को select करेंगे और यहाँ से delete selected track करेंगे तो यह हमारा track delete हो गया और यहाँ पर हमें एक दो track ऐसे जो empty है अगर हमें इस empty track को भी delete करना है तो simple delete empty track तो यहाँ से जो empty track थे वो delete हो गये है अगर हमें यहाँ पर जो track दिख रही है हमारी जो वीडियो की अगर हमें उसकी height adjust करने है तो आप height adjust करने के लिए यहाँ से simple cursor लेके जाएंगे और यहाँ से आप कम ज़्यादा कर सकते है या फिर यहाँ पर adjust track height small, normal और big तो यहाँ से हम track की height adjust कर सकते हैं कभी-कभी audio के waveform हमें proper नहीं दिखाए देते हैं तो हम track की height कम ज़्यादा करके waveform देख सकते हैं दोस्तो आज के इस episode में बस इतना ही आने वाले episode में हम किस तरह से images को लेके slideshow बनाते हैं यह देखेंगे दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे इस channel को subscribe नहीं किया है तो YouTube पे search bar पे my photography channel आपको search करना है और यहाँ से click करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक interface आपको दिखाई देगा यहाँ पे एक लाल बटन है subscribe यहाँ पे आपको click करना है साथ में इस गंटे को भी दबना है जिससे के हमारे आने वाली notification आपको सबसे पहले मिल सके यहाँ पे कुछ हमारे वीडियोज है जो हमने अभी तक पोस्ट किया है मुझे यकिन है इस में से कुछ न कुछ वीडियो आपको जुरूर पसंद आएंगे तो आप एक बार यहाँ पे जाके देख सकते है यह जितने भी वीडियोज है सब photography और photoshop और editing के related मैंने यहाँ पे पोस्ट किया है अगर आप interested है तो आप यहाँ पे जाके इस वीडियोज उसको देख सकते हैं यहाँ पर आलग से मैंने playlist भी बनाई है अगर उस playlist में आपको interest है किसी particular subject पे तो आप यहाँ से भी उसको select करके देख सकते हैं तो दोस्तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही यह वीडियो आपको कैसा लगा लाइक करो अपने दोस्तों के साथ शेर करो सब्सक्राइब करो और हाँ दोस्तों कमेंट करना ना भूलो धन्यवाद